नमस्कार दोस्तों, Divya drishti jyotish bhawan में मैं पंडित माणिक भारद्वाज शास्त्री आप सभी का दिल से स्वागत अभिनंदन करता हूं। दोस्तों देखिए, जो मैं आपको दिखा रहा हूं ये जरकन स्टोन है, जरकन रत्न है। ये दिखने में हीरे जैसे लगता है, लेकिन जो हीरा है वह शुक्र ग्रह का रत्न है और ये उसके उपरत्न है। तो कई उपरत्न होते हैं, तो इसके क्या फ़ायदे मैं आपको बताता हूँ। देखिए, जैसे एक दूध होता है और दूध से हम अनेक डिशें बना लेते हैं, जैसे पनीर, दही, लस्सी वगैरह। इसी प्रकार जो ये जरकन रत्न है ये अनेक कार्य में प्रयोग किया जाता है। अगर हम इसको सिंपल तरीके से चांदी के अंगूठे में जड़वा कर धारण करें तो ये फैशन के तौर पे बरता जाएगा। अगर इसको हम अभिमंत्रित करके किसी के नाम से अगर इसको पहने तो ये आकर्षण वशीकरण का कार्य करता है। अगर हम इसको शुक्र ग्रह के उच्च को करने के लिए, पावर को देने के लिए अगर पहने तो ये समाज में आकर्षण करता है, बोलने की कला देता है। जैसे कलाकार इसको पहनते हैं या लेखक, कथावाचक, इस प्रकार इसको उपयोग में करते हैं। तो किसी को भी अगर विवाह बाधा आ रही हो तो जरकन को धारण कर सकता है, विवाह की बाधा को भी दूर करता है और समाज में मान, प्रतिष्ठा, इज्जत पाने का कार्य बहुत जल्दी करता है। यह यानी कि एक जरकन है, अनेक इसके उपाय हैं। सबसे बड़ी बात, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और यह बिल्कुल कम मूल्य पे मिल जाता है कैरेट रत्ती के हिसाब से। और इसको चांदी में जड़वा कर अनामिका उंगली में शुक्रवार को धारण करें, शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को विधि सहित, आपका कार्य सौ परसेंट बनेगा। कार्य को भी हो, जो कार्य आप मन में सोचेंगे, यानी कि मान प्रतिष्ठा के लिए, लेखक कथावाचक के लिए, विवाह की कामना के लिए, आकर्षण वशीकरण के लिए वगैरह, जो भी आप इसको जिस प्रकार से उपयोग में करेंगे वो आपके हाथ में, आप इसको किस प्रकार से उपयोग करेंगे। तो दोस्तों, यह जो जरकन रत्न है यह कई साइज में आता है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे ये बड़ा साइज है और ये छोटे साइज हैं। बड़े साइज काफ़ी लोग पहनना पसंद करते हैं और छोटे कई माताएं बहनें होती हैं बिल्कुल छोटा साइज पहनना पसंद करती हैं, लेकिन बिल्कुल छोटे वाला ये ज़्यादा दिखाई भी नहीं देता, थोड़ा बड़े वाला डालना ही अच्छा रहता है क्योंकि ये चांदी के आसपास इर्द गिर्द भी जड़ जाता है। तो देखिए, आप इसको देख सकते हैं, हीरे के समान ये चमक रहे हैं। इसके अनेक लाभ हैं, आकर्षण, सम्मोहन, वशीकरण और शुक्र ग्रह की जो पीड़ा उसको दूर करते हैं। और सबसे बड़ी बात, इसको माता बहन भाई सभी डाल सकते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप हमारे Divya drishti jyotish bhawan से इसको मंगवा सकते हैं, बिल्कुल छोटे को भी मंगवा सकते हैं और बड़े को भी मंगवा सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।